दोस्तों मैं हूं आपका host Yusuf Jacks. Guys MIUI 12 के नाम से एक नई थीम आ चुकी है जिसके अंदर आपको MIUI 12 के बहुत सारे इंटरफेस देखने को मिलते हैं। जैसे कि लेफ्ट साइड अगर आप स्क्रॉल करते हो होम सॉरी लॉक स्क्रीन पर, तो आपको ये एक शॉर्टकट मेन्यू का टैब देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि कैलकुलेटर मिल जाएगा आपको यहाँ पर, आपको यहाँ पर we chat मिल जाएगा क्योंकि ये चाइनीज वर्जन वाला है, स्टॉप वॉच मिलेगा, वेदर मिलेगा, गैलरी मिलेगा और ये डायरेक्शन बताने वाला क्या बोलते हैं उसको, जो भी कंपस, कंपस मिल जाएगा, ठीक है, और अली पे भी मिल जाएगा, टॉर्च का एक ऑप्शन मिल जाएगा, बहुत सारी चीजें हैं। और ऊपर साइड की अगर नोटिफिकेशन पैनल की बात करें तो इसमें भी जो है शॉर्टकट में काफी कुछ चेंजेस आया है आइकन में। आप देख सकते हैं कि आइकन्स के जो डिजाइन है वो थोड़े से जो है चेंज हुए हैं। इसके अलावा ऊपर में भी जो आइकन बने हुए हैं, चाहे वो स्पीड का हो, चाहे वो साइलेंट वोल्टी का हो, परसेंटेज बैटरी का हो, वो थोड़ा सा जो है चेंज हुआ हुआ दिख रहा है। इसको राइट साइड अगर लेके जाएंगे तो कैमरा खुल जाएगा, यहाँ पे कोई भी नया चेंज नहीं है। अब फोन के स्क्रीन के अंदर चलते हैं तो ये आपको होम स्क्रीन पे स्टॉक वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिलेगा और चांसेस ये है कि MIUI 12 के साथ भी गाइज आपको यही वॉलपेपर देखने को मिल सकता है। तो बाकी जो है ये एप्लीकेशन थीम का बहुत बढ़िया वर्क कर रहा है। अगर आप चाहें इसको इंस्टॉल करना अपने फ़ोन में तो इंस्टॉल कर सकते हैं, मेरे तरफ से फ्री है, बहुत अच्छा है, अच्छा काम कर रहा है। अब सवाल ये है कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है, तो ये आपके थीम स्टोर पे तो मिलेगा नहीं, तो इसको इंस्टॉल करने का तरीका जो है वो बहुत ही सिंपल है। आपको MIUI theme editor download करना होगा। मैं सभी चीज़ों की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले आप केयरफुली वीडियो देख लीजिए, उसके बाद जो है आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा। तो यहाँ पहला ऑप्शन आता है ब्राउज का, तो सबसे पहले आप वो थीम डाउनलोड करेंगे, ठीक है, MIUI 12 theme download करेंगे। उसके बाद थीम एडिटर डाउनलोड करेंगे, फिर थीम एडिटर खोलेंगे, इसके अंदर एक डाउनलोड्स नाम का फोल्डर है, इसमें जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो ये चाइनीज में जो लिखा हुआ है M T Z dot M T Z, यही है वो थीम का फाइल। इस पे जाएंगे आप, सिंपली ओके करेंगे और स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करने के बाद स्टार्ट करने के बाद आपको एक ऐड दिखेगा 4-5 सेकंड का, जिसको आपको बंद कर देना है। 5 सेकंड तो चलेगा ही, वो ज़बरदस्ती है, ठीक है। उसके बाद आप नेक्स्ट पे जाएंगे, नेक्स्ट पे जाने के बाद आप फिनिश पे क्लिक करेंगे, then then जो है गाइज ये थीम आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगी। इंस्टॉल का एक ऑप्शन आएगा एक्चुअली पॉपअप, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस पे सिंपली आपको टैप करके इसको इंस्टॉल कर देना है। मेरे पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल है इसलिए मैं इसको इंस्टॉल जो है नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद हमें सिंपली अपना थीम स्टोर खोलना है। अपना थीम स्टोर खोलने के बाद जो है आपको जाना है यहाँ पर माय पेज में लास्ट ऑप्शन, उसके बाद यहाँ पे थीम का जो ऑप्शन है इसके अंदर आपको जाना है। फिर आप देखोगे यहाँ पर जो ये थीम दिख रहा है जिसमें चाइनीज में लिखा हुआ है और जिसमें अप्लाई में लिख के आ रहा है, अप्लाई में जिसमें लिख के आ रहा है इसी को आपको गाइस डाउनलोड करना है, ठीक है। इसी को आपको डाउनलोड नहीं मतलब इंस्टॉल करना है, इस पर टैप करना है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे अप्लाई का बटन है, इस पे प्रेस करना है, थीम जो है अप्लाई हो जाएगा और कुछ सेकंड में जो है आपके स्क्रीन पर ये विजिबल हो जाएगा। एक बार आप अपने होम स्क्रीन पे चले जाना, दो चार पाँच सेकंड के लिए फोन को छोड़ देना एकदम स्टेबल, क्योंकि वो थीम एक्टिव होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। उसके बाद आप ये देख सकते हो यहाँ पे ये थीम जो है हमारे फोन में एक्टिव हो गया। तो इस तरह से गाइज आप इसको यूज कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें और अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।